Which of the following molecules is least resonance stabilised. Now guys, in type के क्वेश्चन को करने के लिए या तो आप इन सब के जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर है वे बनाएं, नहीं तो मैं आपको एक बहुत अच्छा तरीका बताता हूं, क्योंकि जो रेजोनेंस का जो भी आपको कोई क्वेश्चन होगा ना इस टाइप का, या एरोमेटिसिटी में आपको चेक करना होगा, तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी। देखिए गाइज, अगर मैं पहला बेंजीन का स्ट्रक्चर लूं, बेंजीन को इस तरह से अगर मैं बनाऊं, we know जो ये डबल बॉन्ड हैं ये किस तरह बन रहे होंगे, जो पी ऑर्बिटल्स हैं उनके ओवरलैप से बनता है, राइट। सो सपोज सभी जो मेरे कार्बन्स हैं सभी पे पी ऑर्बिटल्स हैं, राइट, ऑब्वियसली। नाउ अगर मैं इसको देखूं, जैसे ये वाला बेंजीन स्ट्रक्चर है, मैं इसको ऐसे ड्रॉ कर रहा हूं। Now guys अगर आप इस बॉन्ड को देखें तो ये इन दो बॉन्ड के ओवरलैपिंग से बन रहा होगा। सिमिलरली जो ये बॉन्ड है ये इनके ओवरलैपिंग से बन रहा होगा, और जो ये तीसरा बॉन्ड है इस और इस कार्बन के बीच में वो इस ओवरलैपिंग से बन रहा होगा। We know it. इसका एक आसान तरीका मैं आपको बताता हूं कि रेजोनेंस कहां से कहां तक है, आपको अगर ये पता करना है तो देखिए, जैसे ये सपोज इस कार्बन से मैं स्टार्ट करता हूं वन, इस कार्बन के ऊपर भी एक पी ऑर्बिटल है, चाहे वो एम्प्टी हो जिसमें पॉजिटिव चार्ज है, चाहे वो लोन पेयर वाला हो, राइट, चाहे उसमें आपका कोई नेगेटिव चार्ज हो, राइट। सो ये सारे के सारे ऑर्बिटल्स काउंट किए जाएंगे। नाउ इस पे देखा तो इनमें ये ऑर्बिटल है, इस पे भी ऑर्बिटल है, इस पे भी, टू पे भी, थ्री पे भी, फोर पे भी, फाइव पे भी, सिक्स पे भी। वापस आता हूं तो यहां पे भी ऑर्बिटल। इसका मतलब क्या है, यहां से लेके यहां तक ये सब का सब कंजुगेशन में है। समझ में आ रहा है आपको गाइस मैं किस तरह से कह रहा हूं? अब देखिए ये था इस बॉन्ड, तो ये वाला बॉन्ड बन गया। एंड सपोज अगर आप इन बॉन्ड को छोड़ के अगर इन दो इनके बीच में बॉन्ड बनते हैं तो आपका स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, कुछ इस तरह से ये बॉन्ड बन जाएगा। अब क्योंकि इसके बीच में बना है तो ये, इसके बीच में बना है तो ये, इसके बीच में बना है तो ये, राइट। सो आपका एक तरीका क्या है कि जिस पॉइंट से जिस पॉइंट तक वापस तक कंजुग ये पी ऑर्बिटल्स बन रहे हैं, राइट, एटलीस्ट हमारे एग्जाम में आपका सारा कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। आपको यहां से यहां तक देखेंगे तो सबके सब कंजुगेशन में है, और जब ये यहां से लेके वापस आया उसी पॉइंट पे भी तो ये साइक्लिक कंजुगेशन हो जाती है। I hope समझ पा रहे होंगे। सो ये क्या है, साइक्लिक कंजुगेशन में फिलहाल इसमें एरोमेटिसिटी नहीं देखनी है, सिर्फ ये देखना है कि जो सबसे कम रेजोनेंस वाला है। सिमिलरली अगर मैं दूसरा केस देखता हूं इसको, राइट, अब ये इस तरह बना दिया मैंने, कैसे बनाया देखिए, ये वाला जो स्ट्रक्चर था, सो ये लोन पेयर है इस पे, राइट, इनफैक्ट ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर रहते हैं, we know it. अब देखिए इसको जब आपको करना है, सबसे पहले यहां से मैं स्टार्ट करता हूं और, और जो पी ऑर्बिटल है वो बनाया, ये पी ऑर्बिटल है।
एक यहाँ पे भी है। होगा ऑब्वियसली कार्बन पे रहेगा ना गाइस, तभी तो ओवरलैपिंग होकर डबल बॉन्ड बनता है। कार्बन है, आपको आंख बंद करके बना देना है। ये ऑर्बिटल है, ये ऑर्बिटल है। अब ऑक्सीजन पे एक तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा, यानी जो ये ऑर्बिटल इनके पैरेलल, और एक क्या होगा, जो ये वाला प्लेन होगा या इस ऑर्बिटल के एकदम परपेंडिकुलर होगा, राइट गाइस। सिमिलरली इस कार्बन पे ये ऑर्बिटल है, इस कार्बन पे ये ऑर्बिटल है। ये जो बॉन्ड बना होगा ये किस तरह से बना होगा, ये वाला, ये इनकी ओवरलैपिंग से, और जो ये वाला बना होगा ये इनकी ओवरलैपिंग से बना होगा। अब कायदे से एग्जाम में हम क्या कंफ्यूज हो सकते थे, अब ये लोन पेयर है, लोन पेयर को शेयर करेंगे कहां तक हो रहा है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको ये देखना है अगेन कि सेम यहां से मैं स्टार्ट करता हूं, वन ऑर्बिटल है, दूसरे पे भी ऑर्बिटल है, अब तीसरे पे एक तो परपेंडिकुलर है, इसको मैं काउंट ही नहीं कर रहा हूं फिलहाल, इनके प्लेन में होना चाहिए, यस ये वाला है, और इनफैक्ट इस पे लोन पेयर है, तो यानी ये लोन पेयर वाला है, आप गौर से ध्यान दीजिएगा। I hope guys आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। सिमिलरली इस कार्बन पे आए, इस पे आए तो पूरी की पूरी रिंग में ही कंजुगेशन है, और जब क्योंकि वह वापस आता हूं तो ये साइक्लिक कंजुगेशन हो गई। सपोज किसी तरीके से इस वाले बॉन्ड पे नहीं होता, राइट, और यहां पे सिंपल ये इसी तरह बॉन्ड होता, तो ये यहां से लेके यहां तक कंजुगेशन होती, इस पे नहीं। लेकिन फिलहाल इस केस में क्या है, ऐसा नहीं है, ये है, राइट। तो ये भी एक्सटेंडेड कंजुगेशन पूरी रिंग में है। सिमिलरली आप जब सी को देखेंगे, सी को अगेन मैं देखिए इस वाली रिंग को मैं फिर से ऐसे बना देता हूं, और अब मैं क्या कर रहा हूं, देखिए पी ऑर्बिटल बनाए, ये ये है, ये है, ये है ऑर्बिटल, ये है, इस पे भी है। नाउ इस नाइट्रोजन पे अगर आप देखेंगे एक तो इस प्लेन में ही है इनके परपेंडिकुलर, और एक जो ऑर्बिटल है वो इधर है, हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल, राइट। अब देखिए गाइस होगा क्या, अगर आपको इसको समझना है आप ऐसे देखिए कि नाइट्रोजन का सेवन एटॉमिक नंबर है, electronic configuration one S two, two S two, two P three हो जाता है, राइट। सो अगर मैं इसके जो बाहर वाले इलेक्ट्रॉन उसका बनाऊंगा तो इनको तीन इलेक्ट्रॉन है, राइट गाइस। तो ये जो पी एक्स है तो ये सपोज एक इलेक्ट्रॉन तो इस प्लेन में है, समझ में आपको गाइस किस तरह कह रहा हूं, एक जो है ये देखिए एक एक ऑर्बिटल में एक एक होता है तो बॉन्ड बन के शेयर करके बॉन्ड बना देते हैं। I hope ये समझ में आ रहा होगा ना। ना गाइस इसको आप थोड़ा समझने में आपको टाइम लग सकता है, लेकिन वंस ये आप, आपको समझ में आ जाएगा, सारे क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएंगे और ये और क्वेश्चन में भी काफी इजी लगेगा। अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये लोन पेयर हाइब्रिडाइज्ड ये इस दूसरे प्लेन में है, समझ रहे हैं ना आप किस तरह कह रहा हूं मैं। तो ये क्या हो जाएगा, अब अगर इसमें भी देखेंगे तो यहां से स्टार्ट होके वापस जब हम आ रहे हैं तो एसिड कंजुगेशन है, और वैसे भी हमें पता है गाइस लोन पेयर नाइट्रोजन पे जो है वो बेसिकली क्या है, परपेंड इसके जो होगा इस वाले के परपेंडिकुलर होगा, और नाइट्रोजन यहाँ पे sp2 hybridise भी दिख रहा है, राइट गाइस, क्योंकि प्लेनर स्ट्रक्चर है। सो, आपको क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ पे आए तो यानी भी इसमें भी एक्सटेंडेड कंजुगेशन है, राइट गाइस। I hope आपको समझ में आया होगा। नाउ डी ऑप्शन देखिए, डी ऑप्शन में अब क्या होता है आपको सारा समझ में आ जाएगा कि हमने ये क्या क्या किया था। अब इसको मैं इसी से ऐसा ही बना देता हूँ गाइस, थोड़ा सा यहाँ से, ओके। नाउ इस पॉइंट से लें, एक ऑर्बिटल है, एक एक इलेक्ट्रॉन होगा, शेयर करके डबल बॉन्ड बनाया। सिमिलरली यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे एक ऑर्बिटल होगा, इसमें जो ऑक्सीजन का भी बताया था आपको, ऑक्सीजन का एक इस प्लेन में होगा, एक इसमें, इनको शेयर करके डबल बॉन्ड बना होगा। सिमिलरली जो ये पॉइंट और ये पॉइंट है, इसमें भी एक एक ऑर्बिटल है ऑब्वियसली, राइट। अब ये देखिए क्या इसमें है, इसमें सारे ही यूटिलाइज्ड हैं, ये कार्बन sp3 hybridised है। और वैसे भी गाइज अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो रहा है ना कि मुझे क्या करूं इसमें, मुझे पी ऑर्बिटल नहीं दिख रहा है, आप ये देखिए जहां जहां डबल बॉन्ड दिख रहा है वहां वहां एक एक जो ऑर्बिटल है वहां पे ओवरलैपिंग हो गई ही हो रहा होगा, या इस तरह से इलेक्ट्रॉन शेयर डबल बॉन्ड बन रहा होगा। यहाँ पे सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड्स हैं, राइट। तो इनमें जो ओवरलैपिंग हो रही होगी वो इस तरह हो रही होगी, तो सेम प्लेन में नहीं होंगे इनके, राइट। तो यहाँ तक है। अब क्या देखिए, क्या इसमें एक्सटेंडेड हो रही है। अब मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूं तो यहाँ पे यहाँ खत्म, यहाँ से यहाँ खत्म, ये साइक्लिक कंजुगेशन में भी नहीं है। सो जो लीस्ट रेजोनेंस stabilised होगा वो कौन सा होगा, ये डी ऑप्शन, क्योंकि इनमें एक तो लिमिटेड है और दूसरा साइक्लिक कंजुगेशन में भी नहीं आ रहा है, राइट गाइज। I hope आपको ये समझ में आया होगा। देखिए आपको भी समझाने में टाइम लगा है इस क्वेश्चन को, नहीं तो आप जब देखेंगे तो डायरेक्ट यहाँ यहाँ ऐसे ही देख लेंगे, राइट। इनकी ओवरलैपिंग, इनकी ओवरलैपिंग, इसकी, सिमिलरली इसमें भी ऐसा कर सकते हैं। सो सिर्फ सारा खेल प्रैक्टिस का है।